दोस्तों, सबसे पहले आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel unboxing time पर। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को boya के BY-MM1 mic का review देने वाला हूं, जिसमें से एक बॉक्स नकली है और दूसरा बॉक्स असली है। जी हाँ दोस्तों, अगर ये boya का आप shotgun mic खरीदने की सोच रहे हैं अपने youtube videos के लिए, ब्लॉगिंग के लिए, तो ऐसे में आप सभी को ये जरूर से पता होना चाहिए कि ये जो mic है वो मार्केट में नकली भी आते हैं। जी हाँ दोस्तों, 99% जो लोग नहीं जानते कि कैसे इस mic को हम पहचान के असली खरीद सकते हैं, वो लोग यहाँ पर नकली mic ही खरीद के लिए आते हैं और बाद में उन्हें ऑडियो की जो quality होती है उतनी अच्छी नहीं मिलती है। फिर वो सोचते हैं ये जो boya का mic है इतना खास नहीं है, हमें महंगा वाला खरीदना चाहिए, हमें rode के mic खरीदना चाहिए। तो ऐसे में mic की गलती नहीं है, बस आपने नकली mic को खरीद लिया है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि कैसे आप पहचान सकते हैं, अगर ये mic आप खरीदने की सोच रहे हैं, shotgun mic आप खरीदने की सोच रहे हैं, तो कैसे आप पहचान सकते हैं, क्या सब डिटेल आप बॉक्स पे देख सकते हैं, बॉक्स के अंदर आप कंटेंट में क्या सब डिटेल check कर सकते हैं, जिससे आप सभी को पता लग जाए कि हाँ भाई आपने जो mic खरीदा है वो असली है या फिर नकली है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि कैसे आप पहचान सकते हैं तो इस वीडियो को आज आप पूरा देख लीजिए। और यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, इससे पहले मैंने boya के ये जो कॉलर mic है BY-M1, इसका भी review बनाया था और उसमें भी मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से आप इस mic को भी पहचान सकते हैं। जो कॉलर वाला mic है जिसे मैं इस टाइम यूज़ भी कर रहा हूँ, इसको आप कैसे पहचान सकते हैं। तो अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो आपको कार्ड में लिंक मिल जाएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं इसका लिंक दे दूंगा, तो वहां से आप इसे भी, इसकी वीडियो भी देख सकते हैं। तो खैर इस वीडियो के अंदर अगर आप जानना चाहते हैं ये जो shotgun mic है इसको आप कैसे पहचानेंगे, असली नकली में क्या अंतर होता है, क्या सब डिफरेंस होता है, ये अगर आप जानना चाहते हैं तो चलिए अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों ये देख सकते हैं boya के BY-MM1 mic का बॉक्स, जिसमें से एक बॉक्स असली है और एक बॉक्स नकली है। तो यहाँ पर आप किस तरीके से पहचानेंगे कि कौन सा बॉक्स असली है कौन सा mic नकली है, तो यहाँ पर आपको कुछ डिटेल को सबसे पहले check करनी होगी, तभी आप पता कर सकते हैं कि आपके पास जो mic आया है, आपके पास जो mic का बॉक्स आया है वो असली है या फिर नकली है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या सब नोट करना है वो आप देख लीजिए, ताकि आप सभी के पास जब भी आप mic खरीद के लाएं या फिर online आप सभी के पास आएगा तो आप सभी को आसानी से पता चल जाएगा कि आपके पास जो mic आया है वो असली है या फिर नकली है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप सभी को स्टिकर नोट करना है। अगर इस प्रकार का स्टिकर आपके बॉक्स पे है तो समझ लीजिए कि आपका जो mic है वो नकली है, आपका जो बॉक्स है वो नकली है। अगर इस टाइप का स्टिकर है तो समझ लीजिए आपका जो mic है असली है। लेकिन यहाँ पर आप सभी को स्टिकर पे ही डिपेंड नहीं होना, स्टिकर ही नहीं देखना, बल्कि स्टिकर के अलावा भी काफी सारी ऐसी चीजें हैं जो आपको बॉक्स के ऊपर देखनी है और आपको mic में देखनी है, ताकि आप सभी को पता चल जाए कि आपका जो mic है वो 100% असली है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे आप सभी को नकली वाले बॉक्स के ऊपर इस तरीके से स्टिकर मिलेगा, जहां पर आप सभी को इस क्यूआर कोड को स्कैन करना है। अब इस क्यूआर कोड को आप स्कैन करेंगे तो नकली वाले में 100% दोस्तों ये बताता है कि ये नकली है, fake है, लेकिन कभी कभी ये ये भी बता देता है कि आपका जो mic है असली है, ठीक है। तो चलिए मैं दोनों स्टिकर को यानी दोनों क्यूआर कोड को मैं स्कैन करके देख लेते हैं कि कौन सा असली बताता है और कौन सा नकली बताता है। लेकिन आप सभी को मैं दोबारा से कहूंगा कि आप सभी को इस क्यूआर कोड पे पूरी तरह से डिपेंड नहीं होना, कभी कभी दोस्तों नकली वाले को भी असली बता देता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो असली वाला इसको, इसके क्यूआर कोड को देखने के लिए आप सभी को इस तरीके से यहाँ पर हटाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से हटाने के लिए दिया है, तो इस तरीके से आपको सबसे पहले हटा लेना है। तो यहाँ पर जैसे आप हटाएंगे तो इसके नीचे आप देखेंगे क्यूआर कोड छुपा होता है, जबकि जो नकली वाला है उसके ऊपर ही आप सभी को क्यूआर कोड देखने को मिल जाएगा और असली वाले में इसके नीचे छुपा हुआ आता है। तो चलिए हम इसे हटा लेते हैं। अब दोनों क्यूआर कोड को मैं आप सभी के सामने स्कैन करके आप सभी को दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं, ये रहा मेरा फ़ोन। चलिए हम स्कैन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं अपने फ़ोन को सबसे पहले यहाँ पर अनलॉक कर लेता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने फ़ोन को अनलॉक कर लिया है। अब क्यूआर कोड को check कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम नकली वाले पे check करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने नकली वाले को check कर लिया है। अब यहाँ पर दोस्तों आप सभी के सामने 16 डिजिट का सिक्योरिटी कोड डालने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर नकली वाले के ऊपर आप सभी के सामने ये कोड है। तो चलिए जल्दी से ये जो कोड है यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। ये कोड है पच्चीस छिया पच्चीस छियानवे। तो यहाँ पर चलिए मैं डाल देता हूँ पच्चीस आ, क्या था पच्चीस, उसके बाद है छियानवे, फिर है सतहत्तर दस और यहाँ पर सतर और यहाँ पर ये कोड जो है पहले से डला हुआ आ चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर इस कोड को मैं हटा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं वो कोड जो है पहले से अपने आप डल चुका है। तो चलिए हम इंक्वायरी कर लेते हैं, हमें डालने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ी, ये अपने आप आ गया। तो यहाँ पर जैसे ही मैं इंक्वायरी के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इंक्वायरी हो रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये गलत बता रहा है, यानी ये जो प्रोडक्ट है वो fake है। तो यहाँ पर पता चल गया। चलिए अब हम असली वाले को यहाँ पर स्कैन करके देख लेते हैं कि असली वाले में क्या बताता है। तो यहाँ पर सबसे पहले इसे हम बंद करते हैं और यहाँ पर मैं दोबारा से अपने क्यूआर कोड को ऑन करता हूँ और यहाँ पर इसे भी चलिए हम check कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने असली वाले को भी स्कैन कर लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो असली वाला है उसमें ये जो वेबसाइट है कुछ अलग तरीके से खुल रहा है और यहाँ पर एक वीडियो का ऑप्शन भी आ रहा है। तो यहाँ पर आप सभी के सामने वापस से 16 डिजिट का कोड डालने का ऑप्शन आएगा, आप सभी को इसके ऊपर क्लिक करना है और असली वाले में भी अपने आप यहाँ पर जो कोड है वो आ चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको check कर लेना है जो कोड यहाँ पर लिखा है वही कोड यहाँ पर लिखा हुआ होना चाहिए, ठीक है। वैसे नकली वाले में भी वही कोड लिखा था जो यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके बाद आप सभी को इंक्वायरी के ऊपर क्लिक कर लेना है। अब जैसे आप इंक्वायरी के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये राइट दिखा रहा है, यानी ये जो बॉक्स है वो असली है। अब दोस्तों क्यूआर कोड के अलावा आप सभी को क्या सब नोट करना है वो भी आप देख लीजिए। जो असली वाला यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर चाइनीज या फिर जापानीज में ये लिखा हुआ है, जबकि नकली वाले के ऊपर ऐसा कुछ भी नहीं लिखा हुआ। इसके अलावा दोस्तों अगर दोनों बॉक्स को अगर आप उल्टा करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो असली वाला है इसके ऊपर कंपनी की पूरी डिटेल है, इंपोर्टर की डिटेल है, मैन्युफैक्चर की डिटेल है, यहाँ पर एमआरपी भी लिखा हुआ है, डेट भी लिखा हुआ है, सब कुछ लिखा हुआ है, कस्टमर केयर का पूरा नाम लिखा हुआ है, एड्रेस भी यहाँ पर लिखा हुआ है। जबकि जो नकली वाला है यहाँ पर सिंपली आपको चाइनीज में ये लिख दिया गया कि ये कंपनी है, ये ट्रेडमार्क है और यहाँ पर ये ईमेल और वेबसाइट डाल दिया गया है, जो कि नकली भी डाल सकते हैं। जबकि असली वाले के ऊपर पूरी यहाँ पर वेंडर की सारी डिटेल डाली गई है कि कहाँ से ये मैन्युफैक्चर है, इंपोर्ट है। यहाँ पर एमआरपी भी आप देख सकते हैं उनतीस सौ पचानवे रुपये लिखा गया है। साथ ही में यहाँ पर कस्टमर केयर का नंबर भी दिया गया है, तो कस्टमर केयर पे भी आप कॉल करके पूछ सकते हैं कि आपका जो mic है वो असली है फिर नकली है। तो चलिए अब दोनों यहाँ पर मैं mic को, बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और check करते हैं कि बॉक्स के अंदर आप सभी को क्या सब डिटेल check करनी है, ताकि आप सभी 100% कंफर्म हो जाए कि आपका जो mic है वो असली है फिर नकली है। ठीक है, तो चलिए अब दोनों बॉक्स को मैं ओपन कर लेता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं नकली वाले बॉक्स को ओपन करने वाला हूँ। तो नकली वाले को यहाँ पर हम बीच में रख लेते हैं और इसके बॉक्स को हम चलिए हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर मैं इसे पहले से ओपन कर चुका था क्योंकि इसके साउंड को मैंने test किया था। साउंड test भी मैं आप सभी को सुनवा दूंगा कि दोनों की साउंड testing कैसी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके अलावा इसके बॉक्स में कुछ भी नहीं है, तो इसे चलिए हम बॉक्स को हम साइड में रख देते हैं। तो सबसे पहले नकली वाले में आप सभी को जैसे कि mic देखने को मिलेगा, इसके नीचे कुछ भी नहीं है, आप सभी को एक पाउच भी देखने को मिल जाएगा, एक वायर है जिसकी quality अच्छी है, नकली वाला है लेकिन अच्छी quality है। इसके अलावा आप सभी को ये मोबाइल माउंट हुक देखने को मिल जाएगा, ये आपको मोबाइल में कनेक्ट करने के लिए वायर भी देखने को मिल जाएगा और नीचे की साइड आप सभी को यूज़र मैनुअल देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर कुछ भी नहीं है, बस इतना ही आइटम आप सभी को नकली वाले में देखने को मिलेगा। तो चलिए हम नकली वाले को साइड में कर देते हैं और अब हम ओपन करते हैं अपने असली वाले को। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं असली वाला बॉक्स है। अब ये जो असली वाला बॉक्स है यहाँ पर आप देख सकते हैं असली वाले बॉक्स के ऊपर आप सभी को इस तरीके से बार कोड देखने को मिलेगा, जो कि नकली वाले बॉक्स के ऊपर बिल्कुल भी नहीं था। तो चलिए हम इसे भी ओपन कर लेते हैं और इसे ओपन करने में थोड़ी सी मुझे मुश्किल आ रही है क्योंकि ये टाइट बॉक्स है, जो कि नकली वाला ईजिली ओपन हो गया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से इसे भी हम चलिए ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर हमने इसे भी ओपन कर लिया। अब यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि नकली असली में क्या अंतर है। जैसे ही आप असली वाले को ओपन करेंगे तो असली वाले बॉक्स में आप सभी को इस प्रकार का एक आप देख सकते हैं क्वालिफाइड सर्टिफिकेट देखने को मिल जाएगा, जिससे आप बिल्कुल श्योर हो सकते हैं कि ये जो boya का mic है पूरी तरीके से असली है, जो कि हमें नकली वाले में बिल्कुल भी इस टाइप का सर्टिफिकेट देखने को नहीं मिला है। तो इसे मैं साइड में रख देता हूँ। दूसरी चीज़ जो आपको बॉक्स के अंदर नोट करनी है, आप देख सकते हैं जो असली वाला है इसमें आपको दो पेपर देखने को मिल जाते हैं, एक वारंटी कार्ड है और दूसरा यूजर मैनुअल है। यूजर मैनुअल के ऊपर भी यहाँ पर चाइनीज में लिखा हुआ है और इंग्लिश में लिखा हुआ है, जबकि जो नकली वाला है यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, नकली वाले में यहाँ पर सिर्फ इंग्लिश में लिखा हुआ है और ये जो यूजर मैनुअल है पूरी तरह से नकली वाला इंग्लिश में है, जबकि ये जो असली वाला है इसमें आपको चाइनीज और इंग्लिश दोनों में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये चीज़ें भी आप सभी को नोट कर लेनी है, जिससे आप सभी बिल्कुल श्योर हो जाएं कि आपका जो mic है वो असली है। तो यहाँ पर हमारा मेन mic है, मेन mic को मैं साइड में रख देता हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं mic के अंदर आप सभी को सिलिका जेल देखने को मिल जाता है, जो कि नकली वाले में नहीं था। हो सकता है नकली वाले में डाल दें, लेकिन असली वाले में ये है और नकली वाले में नहीं है। तो ये चीज़ भी आपको देख लेना है।
अब ये जो आप देख सकते हैं माउंट है, इसकी quality लगभग नकली जैसी सेम है, तो इसे मैं साइड में रख देता हूँ। वायर की quality भी एक ही जैसी है, मतलब एक ही जैसी quality है, दोनों में कोई भी अंतर नहीं है। ये थोड़ा सा मुलायम है, वो थोड़ा सा हार्ड है, बस इतना अंतर है, बाकी इतना कोई डिफरेंस नहीं है। पाउच में भी आप सभी को कुछ खास डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, जो असली वाला ही थोड़ा सा साइन है और वो थोड़ा सा डल है, इसे हम साइड में कर देते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, बाकी चीज़ों में तो आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन ये जो असली और नकली mic है इसमें आप सभी को थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। अब ये जो असली है इसे मैं ओपन कर लेता हूँ और ये जो नकली है इसे भी मैं ओपन कर लेता हूँ, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं असली वाले के ऊपर आप सभी को इस तरीके से क्यूआर कोड देखने को मिल जाएगा, जबकि ये जो नकली वाला है इसके ऊपर इस तरीके से आपको कोई भी क्यूआर कोड देखने को नहीं मिलेगा। दोनों के वजन की बात करूँ तो दोनों, ये थोड़ा सा भारी है, ये थोड़ा सा हल्का है, ठीक है, ये थोड़ा सा भारी फील हो रहा है और ये थोड़ा सा हल्का फील हो रहा है, लेकिन दोनों की quality लगभग आप देख सकते हैं एक ही जैसी, जो रंग रूप है एक ही जैसा है। तो चलिए अब मैं आपको इनके साउंड को test करके दिखा देता हूं कि दोनों की sound quality कैसी है। दोस्तों ये जो इस टाइम आप ऑडियो सुन रहे हैं ये मैं original वाले mic से रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो आप सभी आइडिया लगा सकते हैं कि original वाले mic की जो audio quality है वो कैसी है, ठीक है। थोड़ी देर बाद मैं आप सभी को नकली वाले boya के mic की audio quality भी सुनवाने वाला हूँ, तो उससे भी आप सभी को आइडिया हो जाएगा कि दोनों के mic में क्या डिफरेंस है। वैसे इतना आप सभी को वीडियो में आइडिया नहीं हो पाएगा, लेकिन मैं आप सभी को वीडियो के लास्ट में बता दूंगा कि दोनों में से किसकी आवाज़ बेस्ट है। तो यहाँ पर चलिए अब मैं आपको नकली वाले की जो साउंड है उसे भी सुनवा देता हूं। तो दोस्तों ये जो इस टाइम मैं ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं ये अब मैं नकली वाले boya के mic से रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो इसकी audio quality भी आप सुन सकते हैं और अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसकी audio quality कैसी है। दोनों mic को मैंने एक ही कंडीशन में रिकॉर्ड किया है और दोनों में से मैं जो बैकग्राउंड नॉइस जितना भी आ रहा है उसे रिमूव नहीं करूंगा, ताकि आप सभी को अच्छी तरीके से पता लग जाएगा कि दोनों mic जो है असली और जो नकली है उसमें कितना बैकग्राउंड नॉइस कैप्चर होता है। तो आप सभी ये नकली वाले की भी ऑडियो इस टाइम सुन रहे हैं, तो आप सभी को थोड़ा बहुत आइडिया हो रहा होगा कि जो असली वाला है जो नकली वाला है उसमें क्या अंतर आ रहा होगा। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूं कि मुझे दोनों में से किस mic की जो audio quality है वो ज़्यादा अच्छी लगी है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको जल्दी से बता देता हूं कि दोनों mic में से मुझे sound quality किसकी अच्छी लगी। तो यहाँ पर मैं आपको बोलना चाहूँगा कि दोनों mic की जो sound quality है वो काफ़ी बढ़िया है। नकली वाले की भी sound quality मुझे अच्छी लगी और असली वाले की sound quality भी मुझे अच्छी लगी। दोनों की sound quality मुझे 19-20 लगी, ऐसा कोई खास अंतर मुझे नहीं मिला जिससे मैं कह सकूं कि नकली वाले की sound quality घटिया है या फिर असली वाले की जो sound quality है वो बहुत बढ़िया है। दोनों की sound quality अच्छी है, लेकिन यहाँ पर मुझे थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिला जब मैं असली वाले mic को अपने फ़ोन के साथ अपने 3.5 mm जैक में कनेक्ट कर रहा हूँ ना, तो वो वहां पर अच्छी तरीके से कनेक्ट हो रहा है, कट सी आवाज़ आ रही है और बिल्कुल भी लूज नहीं है। जबकि मैं नकली वाले mic को अपने फ़ोन में कनेक्ट कर रहा हूँ तो वहाँ पर उसका जो ऑडियो जैक है थोड़ा सा लूज रह जा रहा है, जिसकी वजह से हो सकता है कि हम रिकॉर्डिंग करें और कभी कभी वो ठीक से काम ना करे, ठीक से कनेक्ट ना हो, तो वो थोड़ा सा लूज मैंने देखा है। हो सकता है कि आ, ये जो जैक है इसमें कोई दिक्कत हो, ये जो mic का जैक है, ये जो mic का ऑडियो cable है उसके उसमें कोई दिक्कत हो, लेकिन साउंड quality में दोस्तों कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर आप नकली ले भी लेते हैं ना तो साउंड quality में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। हाँ, ये जो इसका ऑडियो cable है ये थोड़ा सा लूज जरूर आपके फ़ोन में हो जाएगा, जबकि जो असली वाले की cable है वो प्रॉपरली फिट बैठ रहा है। तो बस यही अंतर था। अगर आपके पास नकली आ भी जाता है तो भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, साउंड quality अच्छी है। तो यही था दोनों का कंपैरिजन। आई होप आप सभी को पसंद आया होगा और अब आप सभी थोड़ा सुकून में रह सकेंगे कि भैया अगर आपके पास नकली भी आ चुका है तो साउंड quality में कोई भी खास अंतर नहीं है। तो बस आपको सब कुछ समझ में आ ही गया है, तो इस वीडियो को फटाफट से लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो इसी तरह की ढेरों सारी कंपैरिजन वगैरह को देखने के लिए। धन्यवाद।